एलो फ्रेंड्स आप सभी का जवागत हैं आप जानते हैं कि इस चैनल के माध्यम से विहार बोड इंटरमेडियेट परिचा की बेहत्रिय रूप से त्यारी कराई जाती हैं और मैं आज इस वीडियो में प्लास 12 के बायलोजी के महत्पुर्ण आपजिटिव पोशिन कराने व मिल सके हैं तो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं फ्रेश्ट प्रस्न से और फ्रेश्ट प्रस्न हैं पोधों में अर्धसुत्री विभाजन होता हैं तो बहुत अच्छा कोश्टिन आप बताएं पोधे में अर्धसुत्री विभाजन होता हैं इस प्रस्न का राइट एंसर होगा option d enter में ठीक है पहुदों में जो अर्ध सुत्री जो विभाजन होता है वो किसमे हो में होगा तो enter में होगा ठीक है आप इसे याद रखेंगे दिवी आई question है print ठीक है चलते हैं फ्रेंट next question को देखते हैं dna replication है इस question का right answer होगा option c होगा अर्ध संद्रच्छी अर्ध ओसंतत ठीक है आप इसे याद रखेंगे आपका next question है नेमन में से कौन जनसंख्या नियंत्रेंड की जेविक विधी है इस question का right answer होगा option d इन में से सभी ठीक है अनि पर जीविता prediction बीमारी इस सारे जो है जनसंख्या नियंत्रेंड की जेविक विधी है ठीक है next question है मिठा नोजेंड निमन में से क्या नहीं बनाते है इस question का right answer होगा option a oxygen ठीक है चलते हैं प्रेंड next question को देखते है धनकंद का उधारन है इस question का right answer होगा option b colocasia all ठीक है आपका right answer होगा option b next question है एक gene के भीन रूप को ग्धा कहते है इस question का right answer होगा option b होगा allette next question है इनमें से कौन प्राकिर्थिक बायू प्रदूस्यक है इस question का right answer होगा option d इनमें से सभी ठीक है तो आपसे पुछा क्या था प्रेंड के प्राकिर्तिक बावी प्रदूशक है ठीक है तो जो आला मुखी से निकली गैस प्रागंग प्रागंग धूलकंग इस सारे जो हैं प्राकिर्तिक बावी प्रदूशक है ठीक है तो इसलिए फ्रेंड इस प्रेंड इस प्रेंड का राइट एंसर होगा ऑप्सें डी इन में इस न्युकलाइस अब इसका right answer देंगे बहुत अच्छा question ने प्रेंट बताए इसका answer इसका right answer होगा option A ठीक है आपका next person है green muffler production किसे समझदीत है इस person का right answer होगा option C होगा ध्वानी ठीक है अनि green muffler जो प्रदूशन है वो किसे समझदीत है यह धावनी से समझदीत है अगर अभी तक मेरे youtube चैनल को subscribe नहीं किये हैं subscribe करें बेल आइकन को place करें अपने दोस्तों के साथ स्थेर करें तो next person friend जो आपसे पूछा गया है मानव जीनो प्रयोजना की खोज किसनी की इस person का right answer होगा option है कोसिस कोलिनस एवं रोडरीक ठीक है आपका next person है भुर्न पोस्त की उत्रपती किस से होती है इस person का right answer होगा option D ग्रूव भी जानू से ठीक है next person है बच्चों में मंगोलीजम या डाउन सिंड्रोम होने के क्या कारण है इस person का right answer होगा option C ट्राइसोमी ठीक है आप इसका right answer देंगे ट्राइसोमी ठीक है फ्रेंट चलते हैं next person को देखते हैं इन में से किस प्रक्रिया से DDT की संदर्ता अगली पोस्य अस्तर में बढ़ती है इस person का right answer होगा option B जेव आबर्धन ठीक है अब इसका right answer क्या देंगे जेव आबर्धन next person है BT इस person का right answer होगा option D इन में से सभी ठीक है आपका next person है सर्टोली को सीकाएं किस हार्मोन द्वारा नियंत्रित होता है इस person का right answer होगा option C होगा फोली कल अस्टीमूलेटिंग हार्मोन ठीक है आपका next person है सुक्रानू जनन की परक्रिया में सुक्रानू का उत्रपति कहां से होता है बहुत अच्छा कोशन है प्रेंड ये 2018 में पूछा गया था ठीक है तो इस person का right answer होगा option E सुक्रजनक नलिका ठीक है सुक्रानू जनन की परक्रिया में सुक्रानू की उत्रपति कहां से होती है तो सुक्रजनक नलिका के द्वारा होती है ठीक है next person है माला डी क्या है माला डी क्या है आप इसको बताना है इस person का right answer होगा option B होगा गर्ब निरोधक गोलिया ठीक है माला डी क्या है एक गर्ब निरोधक गोलिया है ठीक है चलते हैं फ्रेंट next question को देखते है और आपका next question है ओपेरीन तथा हाल्डेन ने किस विकास सिर्धान्त को दिया था बहुत अच्छा question फ्रेंट और विवी आई है आप इसका answer बताएं तो इस question का right answer होगा option C रसाइनिक विकास का सिर्धान्त ठीक है आपका next question है मेलर परियोगसाला में क्या बनाए थे मेलर जो है परियोगसाला में क्या बनाए थे आपसे वो पूचा गया है आपका right answer होगा इस question का option B अमीनो एसिड ठीक है मेलर जो परियोगसाला में क्या बनाए थे अमीनो एसिड बनाए थे ठीक है नेक्ट जो प्रस्ण है फ्रेंड जो आपके स्क्रिंड के सामने है कि पहला मानब जैसी प्रानी को कहा गया था इस question का right answer होगा option है homo heavilis ठीक है तो पहला जो मानब जैसी प्रानी को क्या कहा गया था homo heavilis कहा गया था ठीक है आपका next question है डाइनोस्टोर की स्काल में थे इस question का right answer होगा option C जुराशिक ठीक है next question है परतिरच्छा तंत्र को पुरुन रुप से दमन करने के लिए कौन सी कोसी का उतर दाई है इस question का right answer होगा option C होगा निरोधी टीक कोसी का ठीक है आप इसका right answer क्या देंगे निरोधी टीक कोसी का प्रेंड आप सारे question को याद करें जो कि आपके परिच्छा के दिरिष्टी से बहुत ही महतपुर्ण है और आपके परिच्छा में इसी से प्रेशन पूछे जाएंगे आप वीडियो के एक से दो बार देखें और याद करने कोसिस करें और आप अभी तक मेरे यूट्योब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें और आप चाहते हैं कि बाइलोजी के सब्जिक्टिव का भी वीडियो बनाए तो आप हमें कोमेंट करके बताएं तो उस पर भी वीडियो में बना दूँगा ठीक है और आपका सिर्फ हमें सपोर्ट चाहिए आप सब्सक्राइब करें और अपने दुस्तों के साथ सेर करें तो नेक्ट प्रेस्ट को देखते हैं फ्रेंट निमले लिखित में कैंसर कौन है आपको बताना कि जो निमले लिखित में कैंसर कौन है तो इस प्रेस्ट का राइट एंसर होगा उपसेंटी इनमेसी सभी जैसे लाइपोसा, लिक्वेमिया, लिंफो फामा, जो इस सारे जो भीमारियां हैं, वो cancer की भीमारियां है, ठीक है फ्रेंट, चलते हैं फ्रेंट, next question को देखते हैं, निमने में भारती गाय का कौन सा बेग्यानिक नाम है, अनि अपसी जो पुछा गया फ्रेंट, कि अनि गाय इस ड्रग अपसाद एबम और निद्रा में उपयोग किया जाता है, तो इस फ्रेंट का राइटेंट से रहोगा, option D, इन में सी सभी, जो आप देख रहे हैं, option A में, ठीक, option B, option C में, इस सारे क्या हैं, एक ड्रग हैं, और निद्रा में उसका प्रयोग किया जाता है, और न इस टी डी है, इसका संचरण होता है, तो इस फ्रेंट का राइटेंट से रहोगा, option D होगा, इन में सी सभी द्वारा, ठीक है, रग्त संचरण द्वारा, दुसित, सुई क्योग से, मेथून से, से, क्या होता है, एड्स, एक, आणि एड्स का जो संचरण होता है, ठीक है, आप से याद वेखिए में, फ्रेंट अभी तक मेरी YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करें, बैल आइकन को प्रेस करें और अपने दोस्तों के साथ सेर करें, और मैं बाईलोग जी क्या कम से कम इस YouTube चैनल के माध्यम से, हजार कोशन कराने वाला हूं, और आप मेरे यूटूब चैनल पर बने रहना चाहते हैं तो आप मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेर करें, अगर आपका सपोर्ड में हमको मिलता रहा, तो हम चरूर और भी ऐसे वीडियो बनाऊंगा, जो अगर आपके प